अस्सलाम वालेकुम, welcome to my channel. आज हम आपके साथ शेयर करने वाले हैं साबुत धनिया आलू की शादियों में जो कि सर्व की जाती है। बहुत ही मज़ेदार टेस्टी सब्ज़ी जो कि बनाने में काफ़ी आसान है। तो शादियों वाली एकदम परफेक्ट aloo ki sabzi ये आप कैसे बनाएंगे, आइए देख लेते हैं। तो इसे बनाने के लिए सबसे पहले आपको चाहिए कुछ साबुत मसाले जो कि आप यहाँ पर देख सकते हैं। यहाँ पर ली गई सबसे पहले साबुत खड़ी धनिया जो कि चार चम्मच भर के ली गई है, एक चम्मच भर के ज़ीरा और सात से आठ साबुत लाल मिर्चें आपको लेनी है। यहाँ पर इन सारी चीज़ों को हल्का सा आपको रोस्ट करना है, बस इतना ही कि इसके अंदर का जो मॉइस्चर होता है, नमी होती है, वो पूरी तरह से ख़त्म हो जाए। तो जब ये सारी चीज़ें हल्की सी रोस्ट हो जाए, यहाँ पर पहले से रोस्ट करके ली गई हैं, तो जब रोस्ट हो जाए उसके बाद आपको इसका दरदरा सा पाउडर तैयार करना है। इसको एकदम फाइन ग्राइंड नहीं करना है, आपको थोड़ा सा मोटा रहना चाहिए इस तरह से, जैसे कि आप यहाँ पर देख रहे हैं, बिल्कुल सेम इसी तरह से आपको इसका दरदरा सा पाउडर तैयार करना है। नेक्स्ट यहाँ पर आलू को बॉयल कर लिया गया है। यहाँ पर एक किलो आलू लिए हैं। कोशिश कीजिएगा कि आलू का जो साइज़ है वो इक्वल होना चाहिए, सारे एक जैसे होने चाहिए, जिससे कि इनके जब पीसेस कटे तो वो बराबर के हैं, जो कि दिखने में थोड़े अच्छे लगते हैं। और यहाँ पर अगर आपको लाल वाले आलू अवेलेबल हो आपके पास तो उसका इस्तेमाल कीजिएगा, जो कि बावर्ची लोग शादी में प्रेफर करते हैं कि लाल आलू मिले, लाल आलू से अच्छा टेस्ट आता है। तो आलू बॉईल करने के बाद आपको इसके बाद इसमें और जो चीज़ें लेनी है वो आप यहाँ पर देख सकते हैं, जिसमें एक गट्टी बारीक कटा हुआ हरा धनिया, दो नींबू के रस आपको लेने हैं और साथ में ही चाहिए आपको चार इंच का अदरक का टुकड़ा, जिसको आपको बारीक काट लेना है। अदरक का बहुत ही अच्छा फ्लेवर आता है इस सब्ज़ी में। साथ में बारीक कटी हुई हरी मिर्च अपने टेस्ट के हिसाब से। तो यहाँ पर कुछ चीज़ें जो कि आपने देख ली हैं, जिसे आपको पहले से प्रिपेयर करना है। इसके बाद आपको जो चीज़ें डालेंगे वो दिखाते जाएंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं इसे बनाना। तो इसे बनाने के लिए सबसे पहले लिया गया सरसों का तेल का इस्तेमाल करना है, इससे अच्छा टेस्ट आता है। और ये एक कप लिया गया है। आप यहाँ पर तेल की क्वांटिटी को अपने हिसाब से एडजस्ट कर सकते हैं। जब तेल गर्म हो जाएगा उसके बाद जो साबुत आपने खड़े मसाले को दरदरा सा कूटा था वो सबसे पहले आपको इसके अंदर डालना है। इसको हल्का सा फ्राई करना है दो से तीन मिनट और उसके साथ में इसमें डाल देना है हल्दी, जो कि एक चम्मच जाएगी इसके अंदर। बस आपको इसको धीमी आंच पे दो मिनट तक पकाना है। जब ये थोड़ा सा पक जाए उसके बाद इसके अंदर जाएगा बारीक कटी हुई अदरक और साथ में हरी मिर्च। अब अदरक और हरी मिर्च को डालने के बाद इसे भी थोड़ा सा फ्राई करना है एक से दो मिनट। बस दो मिनट में ये हल्के से फ्राई हो जाएंगे और इसका जो टेस्ट होगा ऑयल में आ चुका होगा। तब आपको इसके अंदर जो आलू आपने बॉयल करके रखे थे इसको आपने कट कर लिया यहाँ पर, जैसे कि आप इसके पीस दे सकते हैं, इतने बड़े साइज़ के रखने हैं क्योंकि अगर छोटे रखेंगे तो वो टूट जाते हैं। इसीलिए जब आप आलू को काटें तो उसके पीसेस थोड़े बड़े साइज़ के रखें और आपको आलू को हार्ड बॉयल करना है। सिर्फ आपको इसमें दो सीटी लेनी होगी और आपका आलू गल जाएगा, इससे ज़्यादा मत करिएगा वरना फिर टूट जाते हैं। अब आलू को यहाँ पर अच्छी तरह से मिला लिया इस मसाले के साथ। इसके बाद इसके अंदर नमक जा रहा है, एक चम्मच भर के नमक लिया गया है और इसी के साथ इसके अंदर ये पिसी हुई खटाई जो कि एक चम्मच है और साथ में जाएगा इसका पिसी हुई काली मिर्च जो कि आधा चम्मच जाएगी। अब इन पाउडर्ड मसाले को डालने के बाद वापस इसे आलू में अच्छी तरह से मिला लेना है, जिससे कि सारे पाउडर्ड मसाले अच्छे से आलू पे कोट हो जाएंगे।
आँच को धीमी रखिएगा, धीमी आंच पर इस aloo ki sabzi को अब तैयार किया जाएगा। बीच बीच में चलाते रहेंगे जिससे अच्छी से मिक्सिंग हो सके इसके अंदर। तीन से चार मिनट तक इसे धीमी आंच पर ऐसे ही पकने दिया गया है। और यहाँ पर जब ये सारे अच्छी तरह से पक गए, उसके बाद लास्ट में इसके अंदर जा रहा है नींबू का रस, जो कि दो नींबू का आपको रस निकालना था, वो इसके अंदर डाल दिया गया है। और साथ में जो बारीक कटी हुई धनिया आपको स्टार्टिंग में दिखाई थी, वो सारी आपको इसके अंदर डाल देनी है। हरा धनिया का बहुत ही अच्छा फ्लेवर आता है इस रेसिपी में। आप यहाँ पर इस सब्ज़ी को बनाने के लिए जिस जिस ingredients का इस्तेमाल किया गया वो सारे डालकर बनाएगा, जिससे कि असली बावर्ची का शादियों वाला टेस्ट आएगा। अभी इसको यहाँ पर थोड़ा सा और पकाया जाएगा, जिससे कि क्या होता है कि आलू के अंदर क्रिस्पीनेस आ जाती है, थोड़े से क्रिस्पी हो जाते हैं और जो कि बहुत ही अच्छे लगते हैं टेस्ट में। यहाँ पर आपको पास से दिखा सकते हैं कितना ज़बरदस्त लुक आया हुआ है इस धनिया आलू का। तो यहाँ पर देखिए ये फ्रेंड्स, ये सब्ज़ी हो चुकी है। अब आपको क्या करना है, यहाँ पर जब ये अच्छी तरह से हो जाए, पूरी नीचे से क्रिस्पी हो चुकी है, तो आपको फ्लेम को ऑफ़ कर देना है। फ्लेम को ऑफ़ करने के बाद आपको इसको लास्ट में इसके अंदर बस थोड़ा सा आपको हींग डालना होगा और हींग आपको सबसे लास्ट में डालनी है, जबकि आप फ्लेम को ऑफ़ कर दें। हींग डालने के बाद आपको बिल्कुल भी नहीं पकाना है। अगर आप पकाएंगे तो हींग की जो स्मेल होती है उड़ जाती है। बस आपको हींग डालने के बाद हींग को इसके अंदर मिक्स ही करना होता है, इसको पकाना नहीं है। तो फ्लेम ऑफ करने के बाद हींग को डालने के बाद अच्छी तरह से मिला लीजिएगा। और उसके बाद देखिए फ्रेंड्स, ये है फाइनल असर लुक dhaniya aloo ki sabzi का, जो कि आप देख सकते हैं यहाँ पर कितना ज़बरदस्त लग रहा है। बिल्कुल शादियों वाला लुक आया हुआ है इसका, और साथ में इसका टेस्ट ओरिजिनल वही है जो कि आप शादियों में खाते हैं। तो फ्रेंड्स, आप बिल्कुल सेम टू सेम इस रेसिपी को फॉलो कीजिए और आपको बिल्कुल सेम वही टेस्ट मिलने वाला है। तो आप इस रेसिपी को ट्राई कीजिए और कमेंट सेक्शन में बताइएगा कि आपकी ये dum aloo ज़ीरा धनिया वाली सब्ज़ी किस तरह से बनकर तैयार हुई। और अगर आपको रेसिपी थोड़ी सी भी अच्छी लगती है तो आप इसे लाइक कीजिएगा, अपने फ्रेंड्स और फैमिली में शेयर कीजिएगा, जिससे कि ज़्यादा से ज़्यादा लोग इस रेसिपी का फ़ायदा उठा सकें। Thank you so much.